tum jaa chuke ho को आज के इस वीडियो में हम इंग्लिश में ट्रांसलेट करना सीखेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम इसकी वर्ड मीनिंग जान लेते हैं। तुमको इंग्लिश में यू कहते हैं और जाना को इंग्लिश में गो कहते हैं। और जिस वाक्य के अंत में चुके हैं रहता है तो वो प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का सेंटेंस रहता है। और ये प्रेजेंट परफेक्ट का सिंपल सेंटेंस है जिसे बनाने का, जिसे इंग्लिश में ट्रांसलेट करने का रूल है। सबसे पहले आपको सब्जेक्ट लिखना है। सब्जेक्ट क्या है? तुम। तो तुमको इंग्लिश में यू कहते हैं तो पहले ही यू लिखेंगे, उसके बाद हैज या हैव. तो आप ध्यान देना कि यू के साथ हमेशा हैव रहता है, तो you have. उसके बाद यदि सेंटेंस में तुम नहीं जा चुके रहता तो यहाँ पे नॉट का प्रयोग करते हैं। यहाँ पे नॉट नहीं लिखेंगे क्योंकि सेंटेंस अफर्मेटिव है। और इसके बाद लिखेंगे वर्ब का थर्ड फॉर्म। तो वर्ब क्या है? जाना। और जाना को वर्ब इंग्लिश में गो कहते हैं और गो का थर्ड फॉर्म होता है गॉन। tum jaa chuke ho, you have gone. दोस्तों आपको इस चैनल पर इसी तरह की छोटे-छोटे वीडियो मिलती रहेगी जिससे कि आप थोड़े-थोड़े समय में ही अपने इंग्लिश इम्प्रूव कर सकेंगे।